नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इन्फिनिटी नॉलेज में। तो दोस्तों, भारत और Israel के बीच एक ऐसा एग्रीमेंट साइन हुआ है जो कि आने वाले टाइम में भारत को टेक्नोलॉजी के मामले में इतना ऊपर पहुंचा देगा कि भारत का तोड़ आने वाले टाइम में दुनिया के किसी भी देश के पास नहीं होगा। तो दोस्तों, इस एग्रीमेंट का नाम है ड्यूअल यूज टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट और इस एग्रीमेंट को डीआरडीओ और डायरेक्टरेट ऑफ डिफेंस ने मिलकर साइन किया है और ये एक बायलैटरल इनोवेशन एग्रीमेंट है। और इस एग्रीमेंट के अंदर आने वाले टाइम में भारत और Israel डिफेंस के सेक्टर में एक से बढ़कर एक टेक्नोलॉजी को डेवलप करेंगे और आपस में एक दूसरे को ये टेक्नोलॉजी देंगे। और दोस्तों, इस एग्रीमेंट का फायदा भारत को दो या तीन साल के अंदर तो मिलने वाला नहीं है, लेकिन आने वाले 10 से 20 साल के अंदर इस एग्रीमेंट का फायदा भारत को बहुत बड़ा मिलने वाला है। और दोस्तों, आपको बता दें कि Israel इस तरीके के डिफेंस से जुड़े एग्रीमेंट यूएस को छोड़कर किसी भी देश से साइन नहीं करता है। और 2017 में Israel की तरफ से एक एग्रीमेंट ऑस्ट्रेलिया के भी साथ साइन किया गया था, लेकिन ये एग्रीमेंट केवल IT sector के लिए बनाया गया था। और दोस्तों, इस बात से ये पता चल जाता है कि फिलहाल के टाइम में Israel और भारत की बॉन्डिंग नेक्स्ट लेवल पर है। और दोस्तों, इस एग्रीमेंट का आने वाले टाइम में ये फायदा होगा कि अगर डीआरडीओ कोई भी टेक्नोलॉजी बना लेता है तो आने वाले टाइम में डीआरडीओ ये टेक्नोलॉजी Israel को शेयर करेगा, और अगर Israel कोई अच्छी टेक्नोलॉजी बना लेता है तो Israel भारत को टेक्नोलॉजी देगा। और इस एग्रीमेंट के अंदर आने वाले टाइम में Israel और भारत ड्रोन बनाएंगे, रोबोटिक्स पर भी काम किया जाएगा और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, क्वांटम टेक्नोलॉजी और फोटोनिक्स, एनर्जी स्टोरेज और ब्रेन मशीन इंटरफेस जैसे सेक्टर में भारत और Israel काम करने वाले हैं। दोस्तों, आप सभी को ये बात तो काफी अच्छे से पता होगी कि फिलहाल के टाइम में Israel भारत के चीता प्रोजेक्ट के तहत भारत के लिए ड्रोन अपग्रेड कर रहा है। और दोस्तों, इसमें एआई का भी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है, क्योंकि Israel आने वाले टाइम में रोबोटिक्स और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से ऐसी सेना बनाने वाला है जो कि युद्ध के मैदान का नक्शा पूरी तरीके से बदलकर रख देंगी और सैनिकों की जगह ये रोबोट ले लेंगे, जिससे आने वाले टाइम में देशों को बहुत ज्यादा फायदा होगा, जिस वजह से सैनिकों की जान का खतरा ना के बराबर होगा। और दोस्तों, इसमें सबसे बड़ा जो सेक्टर बताया जा रहा है ये है क्वांटम टेक्नोलॉजी। और इस टेक्नोलॉजी को डेवलप करने के लिए Israel की तरफ से 60 मिलियन डॉलर भी निकाल दिए गए हैं। और Israel की तरफ से ये भी दावा किया जा रहा है कि आने वाले कुछ सालों में Israel अपना खुद का क्वांटम कंप्यूटर भी बना लेगा। और दोस्तों, क्वांटम कंप्यूटर का आने वाले टाइम में ये फ़ायदा होगा कि अगर Israel को किसी भी देश पर साइबर अटैक करना है तो क्वांटम कंप्यूटर की मदद से वो काफ़ी ईजिली ही हो जाता है। और क्वांटम कंप्यूटर की मदद से हैकिंग भी Israel नेक्स्ट लेवल तक कर सकेगा। और दोस्तों, सोचकर देखिए, एक बार ये टेक्नोलॉजी भारत को भी मिल जाए तो आने वाले टाइम में इस टेक्नोलॉजी की मदद से भारत चीन के पसीने निकाल देगा। और दोस्तों, ये भी देखा जा सकता है कि जिस दौरान Israel अपना ये क्वांटम कंप्यूटर बना लेगा तो उसके बाद Israel ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम पर भी साइबर अटैक करने में पूरी तरीके से सक्षम होगा। Thanks for watching this video, have a good day.